हेलो फ्रेंड्स, मैं नितेश कुमार आपका आपके यूट्यूब चैनल INVESTFOREVER में एक बार फिर से स्वागत करता हूं। अगेन हम बात करेंगे किससे रिलेटेड, MANALI PETRO से रिलेटेड। MANALI PETRO की अगर हम बात करें, मैंने एक दो दिन पहले ही यहाँ पर वीडियो बनाई है और मैंने आपको बताया था कि मैंने यहाँ से I sold all shares, okay, मैंने यहाँ पर ऑलरेडी लिख दिया था और दो दिन पहले ही वीडियो बना के आपको दे दी थी ताकि आपको कोई कंफ्यूजन ना हो। आपको पूरा ब्रीफ स्टडी दी थी और वो पल एक्चुअली आ गया है कि जहाँ पर ये शेयर अब गिरता हुआ नजर आएगा, इसके जो सपोर्ट है वो यहाँ पर टूटते हुए नजर आएंगे और ये शेयर एक नया लो बनाते हुए नजर आता हुआ दिखाई देगा। क्या रीजन है? तो रीजन एक ही है, रिजल्ट। तो देखिए मार्केट क्लोज हुई, मार्केट क्लोज होने के बाद तीन बज के सैंतालीस मिनट या अड़तालीस मिनट कह सकते हैं, रिजल्ट यहाँ पर पोस्ट हो गए, अनाउंस हो गए। और यहाँ पर हम अगर इसके रिजल्ट देखते हैं तो आपको रिजल्ट में सब चीज पता चल जाएगा कि मैंने एक्चुअली क्यों आपको दो दिन पहले ही वार्न कर दिया था और मैंने भी अपने शेयर बेच दिए थे। इसके पीछे का सिंपल रीजन क्या था वो यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर रिवेन्यू देखिए, रिवेन्यू छब्बीस हजार, ओके, यहाँ पर इससे पहले रिवेन्यू तीस हजार, इससे पहले चालीस हजार के लगभग थे। तो रिवेन्यू अगर हम देखें तो यहाँ पर ईयरली क्वार्टरली बेसिस पे गिरते हुए नजर आ रहे हैं, इन लैक्स में यहाँ पर ये रिजल्ट है। इसके अलावा अगर हम यहाँ पर बात करें, एक मिनट दीजिए मुझे, हम्म, तो इसके अलावा अगर हम बात करें तो यहाँ पर देखिए एक्सपेंसेस, कंपनी के एक्सपेंसेस बहुत ज़्यादा होते हुए दिखाई दे रहे हैं just because of cost of material consumed, okay. और यहाँ पर हम अगर बात करते हैं प्रॉफिट फॉर द पीरियड की, तो यहाँ पर आपको चीज़ें समझ में आ जाएगी। तो यहाँ पर प्रॉफिट फॉर द पीरियड की अगर हम बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कंपनी का जो प्रॉफिट हुआ है कितना, ग्यारह करोड़ का यहाँ पर प्रॉफिट है। इससे पहले सैंतीस करोड़ था, इससे पहले एक सौ उन्नीस करोड़ था, ओके। तो यहाँ पर हम बात करें कंपनी की, तो कंपनी का क्वार्टरली और ईयरली दोनों बेसिस पे कंपनी ने बहुत बेकार रिजल्ट पेश करे हैं। ईपीएस देखिए, जहां पर एक साल पहले सात रुपए के आसपास था वो अड़सठ पैसे का रह गया है, और एक क्वार्टर पहले दो रुपए सोलह पैसे का था वो अड़सठ पैसे का यहाँ पर रहता हुआ नजर आया है। इसी वजह से यहाँ पर हमें पता चल गई थी, जब हमने यहाँ पर चेन्नई पेट्रो को देखा था तो चेन्नई पेट्रो में क्या हुआ था, जस्ट बिकॉज रिजल्ट बेकार आए थे, 14% ये शेयर गिरता हुआ नजर आया था। तो इस गिरावट से बचने के लिए कि 14% का एक साथ हमारे ऊपर बर्डन पड़े, ओके, मैंने यहाँ पर पोजीशन को अपने को काट लिया था और कल यहाँ पर ये शेयर अच्छी तरीके से गिरता हुआ नजर आएगा, शायद लोअर सर्किट भी लगता हुआ नजर आए, तो कोई दोहराए वाली बात नहीं है। इसके अलावा अगर इसके और भी रिजल्ट होंगे, ये रिजल्ट कौन से थे एक बार देख लेते हैं, आ, एक मिनट दीजिए मुझे। हाँ, तो ये देख लीजिए, ये रिजल्ट भी है इसके। आ, यहाँ पर भी आप देखेंगे तो कंपनी का जो ये प्रॉफिट फॉर द पीरियड है तो यहाँ पर देखिए वो भी यहाँ पर गिरता हुआ नजर आ रहा है। तो सेम यहाँ पर ही है, यहाँ पर अच्छे खासे ये जो आ, MANALI PETRO के रिजल्ट है वो बहुत बेकार आते हुए नजर आए हैं, सेल्स घटती हुई नजर आ रही है, कंपनी का एक्सपेंसेस पे यहाँ पर जोर ज्यादा है और जिस वजह से कंपनी के जो मार्जिन है वो यहाँ पर बहुत ज्यादा गिरते हुए नजर आएंगे, जैसे चेन्नई पेट्रो के आए थे। और कंपनी यहाँ पर किसने केवल 11 करोड़ के प्रॉफिट पे आके रह जाएगी। तो कंपनी लगातार यहाँ पर क्या कर रही है, बेकार प्रदर्शन कर रही है। इस वजह से MANALI PETRO को हमने अपने पोर्टफोलियो से भी निकाल दिया था और दो दिन पहले वीडियो आपको बना के आपको दे दी थी ताकि यहाँ पर आप चीजों को समझ सके, चीजों को पता सके। उस जिस टाइम ये अच्छा लग रहा था उस टाइम भी हमने वीडियो ही बनाई थी, बट अभी यहाँ पर बेकार लग रहा है। चार्ट में यहाँ पर कह रहा था कि यहाँ पर बेच दीजिए, तो वो ही यहाँ पर मैं करता हुआ नजर आया। और यहाँ पर हमारी वीडियोस को देखते हुए यहाँ पर काफी लोगों ने यहाँ पर अपने पोजीशंस को काटा, जो कि यहाँ पर मेरे मेरे पास कमेंट आ रहे हैं कि सर हमने भी बेच दिया, हमने भी बेच दिया। तो अच्छा किया, क्यों? क्योंकि और जो भी हमारी वीडियोस को फॉलो करता है, ऑब्वियसली बात है, उन्हें हम पहले ही इंडिकेशन दे देते हैं, पहले ही बता देते हैं कि एग्जैक्टली उन्हें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, क्योंकि इसी तरीके से चीज़ें काम आती है। अगर हम यहाँ पर पहले से ही प्रेडिक्शन करके सब चीज़ देख के अगर हम यहाँ पर पोजीशन को पहले ही हल्का कर देंगे, ओके, पहले ही बेच देंगे, तो हम लॉस से बच जाएंगे। और अगर लॉस हम काट देंगे, लॉस से बच जाएंगे, तो ऑब्वियस सी बात है हम उस पैसे का कहीं ना कहीं यूटिलाइजेशन कर सकते हैं। तो हमने यहाँ पर कल वीडियोस भी बनाई थी जहाँ पर अच्छे अच्छे स्टॉक्स भी बताए हैं, जाके उन वीडियोस को आप देख सकते हैं। तो एग्जैक्टली अब क्या होता हुआ नजर आएगा, चार्ट पे हम चलते हैं। बट उससे पहले रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन को हिट, ऑल के नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिएगा ताकि हमारा चैनल ग्रो हो सके, क्योंकि जो स्टडी हम करके बताते हैं, दिखाते हैं, वो आई डोंट थिंक सो आपको कोई और बताता है। हर कोई टीसीएस इन्फोसिस के पीछे पड़ा रहता है, हम ना तो टीसीएस बताते हैं, ना इन्फोसिस, ना एचडीएफसी बैंक। हम वो बताते हैं जो मार्केट में चल रहा है, हम वो बताते हैं जहां पर पैसा बनेगा। तो यहाँ पर इसके अलावा इसलिए हमने यहाँ पर क्या किया है, हमने एक कोर्स लॉन्च किया है, जिस कोर्स में आप यहाँ पर देख लीजिए, आप यहाँ पर इस कोर्स को क्या कर सकते हैं, बाई कर सकते हैं, पर्सनल क्लासेस ले सकते हैं, पर्सनल क्लासेस ऑलरेडी ऑनगोइंग है, टेक्निकल एनालिसिस, रिसर्च और फंडामेंटल एनालिसिस, सब कुछ यहाँ पर क्या है आपको सिखाया जा रहा है किस तरीके से स्टॉक्स को चूज करना है और हमें अपनी पोजीशंस लॉस होने से पहले बेच देना है और प्रॉफिट होने से पहले खरीद लेना है। तो double eight six zero five four zero five zero one, eight one six nine two six one zero three seven, दोनों नंबर पे कॉन्टैक्ट कर लीजिए ताकि आपको यहाँ पर चीजें समझ में आए। MANALI PETRO, यहाँ पर आप ट्रेंड लाइन यहाँ पर देख रहे हैं कि किस तरीके से ट्रेंड लाइन को यहाँ पर आज टच कर किया है, ओके। और कल के दिन में यहाँ पर गैप डाउन ओपन हो सकता है। और मैं हमेशा बताता हूँ, जब भी चीजें गैप डाउन में आती है, समझे, जब भी चीजें गैप डाउन ओपन होती है तो याद रखिए वहां पर एक आ, गिरावट के संकेत बहुत ज्यादा होते हैं। एक तो यहाँ पर ही गिरा, गिरावट हुई, इससे पहले हमने यहाँ पर खरीदा था तो एक अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ भी था 15 से 20% का। बट अगर हम यहाँ पर देखें, यहाँ पर अब गैप डाउन ओपन हो सकता है और ये शेयर और नीचे जा सकता है। सबसे पहले तो यही है, अगर 86 का लेवल इसने नहीं तोड़ा, ओके, बेहतरीन सपोर्ट है, नहीं तोड़ा तो ओके। अगर 86 का लेवल भी तोड़ देता है, जो कि मुझे लगता है तोड़ देगा, तो यहाँ पर ये शेयर आपको 73 और यहाँ पर मैं बात करूं तो मैक्सिमम यहाँ पर 57 और 50 के आसपास भी आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो यहाँ पर इस शेयर की पिटाई होती हुई नजर आ सकती है और ये शेयर आपको शायद तीस रुपए तक भी आता हुआ दिखाई दे सकता है। तो इसमें कोई दोहराए वाली बात नहीं होगी। कई लोग कहेंगे तीस रुपए मजाक कर रहे हो, ओके। कई लोग यहाँ पर कमेंट करने के लिए आ जाएंगे और कहेंगे बेवकूफ़ भी कहेंगे, एक्सेप्टेड, कोई परेशानी नहीं है। ओके, अगर हम रॉन्ग भी गए तो भी कोई परेशानी नहीं है। बट यहाँ पर जो कि मैं स्टेजेस बताता हूँ, स्टेज वन, स्टेज टू, स्टेज थ्री ये थी, अब स्टेज फोर ये चालू है। ओके, और स्टेज फोर में यहाँ पर ये शेयर आता हुआ अब हमें नजर आ रहा है। तो तीस रुपए के टारगेट यहाँ पर नजर आ रहे हैं। अब इसे हम कब लेंगे, बाद में, जब यहाँ पर हम हमें यहाँ पर दिखाई देगा कि कंपनी अब प्रॉफिट में आएगी, तब हम यहाँ पर इसके बारे में सोचेंगे। तब तक इसके लिए टाटा गुड बाय हम यहाँ पर इस पर्टिकुलर शेयर को कर सकते हैं। सेम यहाँ पर चेन्नई पेट्रो को भी कर सकते हैं। रिजल्ट अगली बार दोबारा देखेंगे, अच्छे आए तो हम यहाँ पर सोचेंगे, अदरवाइज यहाँ पर मेरे टारगेट अब यहाँ पर नजर आते हैं कि ये शेयर लगभग यहाँ पर से भी और भी ज्यादा यहाँ पर गिर सकता है और कितना क्रैश हो सकता है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। और अपने टॉप से अगर मैं बात करूँ तो 70 टू 80 परसेंट ये शेयर यहाँ पर क्रैश होते हुए नजर आ सकता है। बाइंग सेलिंग की कोई रिकमेंडेशन नहीं है, अपने फाइनेंशियल एडवाइजर खुद की स्टडी करिएगा। वीडियो अच्छी लगे लाइक करिएगा, कमेंट करिएगा, शेयर करिएगा। इन नंबर पे कांटेक्ट करके ग्रैब कर लिया कर लीजिए इस अपॉर्चुनिटी को, क्योंकि ऐसी अपॉर्चुनिटी इतने सस्ते में इतने बेहतरीन तरीके से पूरे मार्केट में ऐसा कोई नहीं होगा जो आपको इस तरीके से समझाता हो, जो कि मैं आपको यहाँ पर बताता हुआ नजर आऊंगा। So thank you so much, God bless.